मैं पुरंदी सिंग घठी ग्राम फंचेस्ता रगट पंचेस्किती जवाजा तेस्वी ब्यावार जिदा आज में राजिस्तान करेने बादा हूँ मैं इपको कितान से जोड़ा हूँ और इसके बादी संदेश प्रतीज में सुनता हूँ उससे मुझे कई लाव हो रही है खेती में नवोचार के कई तरीके इपको संचार के द्वारा मुझे मिले हैं इसमें फसलो उप्चार वीजो उप्चार गेरी जुताई देश प्रकाले खड़ाई शिफाईदे आदी बुन्यादी चीजे मुझे मिली है इससे मैंने फसलों में काफी उत्वादन प्रास किया है गेहूं मक्की जो जवार बाजरा हमारे इस मगराक सेत्रे में सभी पैद इसमें प्रेद्ट गेहरे जाए कि घ entails की जाए और इसमसे क्या फाइद में उने वाले हैं उसके बाद में सेकंड बाद थी जाती है इसमें अच्छी आगि मैं कि विज सक्वेरीak slan जाए और उसके बाद वोई की जाए तो पेदावार में रद्धी होगी अगर दीमक की सिकाय थे तो फू फॉर्डी बगरे यह हूं कॉडली फारी पास बगरे यह डाल सकते हैं ह Això इससे हमारी फसल में रीमक्स और अन्य प्रकोफ उसके बाद में हमें हर साल हमारी भूमी की मित्थी की-जाच। पाढ़ की-जाच कणा ज़से कौन सी फसल किस खेत में कित्री उपज़े सकती हैं। उसके लिए हम फायदसे काम कर सकते हैं यह एको संचार की सबसे बड़ी उपलब्ती है और इससे हमें फाइदा हो रहा है हमें बागवानी में मतलब निम्बू, पफीता, बेर, करूंदा, बड़े गुंदे, रसूला जिसको बोलते हैं यह हम लगाते हैं तो हमें साइड इंगम हो जाती है तो इससे भी हमें इससे में बहुत ज़्यादा होता है इसलिए मैं इपको खिसान का रैंडी हूं और मुझे खापी फाइदा हुआ है और वस्जुकालमर्ण में हमें कुरिपगा मूपगा घृत वह भिवारे में आफ़रा वह विवारे में इस विवह भिवारे में समय-शमय पर संदेश मिलते रहें और हम हमारे फाइद़ उठा रहें धन्यवाद स्वस्त समर्थ बने किसान इत्फों किसान का सपना है ऐसा